भारत के विदेश मंत्री sjaishankar ने भारत के इतिहास को लेकर अमेरिका पर सवाल उठाया है। नमस्कार, मैं अदिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the nagari मीडिया। caa पर अमेरिका के बयान को लेकर जयशंकर ने कहा कि यह टिप्पणी caa की समझ के बिना की गई है। कानून का मकसद भारत की विभाजन के दौरान पैदा हुई समस्याओं के हल निकालना है। भारतीय मीडिया टुडे के कॉन्क्लेव में विदेश मंत्री ने कहा था कि मैं अमेरिका के लोकतंत्र की खामियां या उनके उसूलों पर सवाल नहीं उठा रहा हूं, मैं हमारे इतिहास के बारे में उनकी समझ पर सवाल उठा रहा हूं। अगर आप दुनिया के कई हिस्सों में दिए जा रहे बयानों को सुनेंगे तो ऐसा लगता है कि जैसे भारत का विभाजन कभी हुआ ही नहीं, जैसे देश में कभी इसकी वजह से कोई ऐसी समस्या नहीं थी जिसका caa ने हल दिया हो। कॉन्क्लेव में भारत में मौजूद यूएस एम्बेसडर एरिक गैट्रिक ने भी शामिल हुए थे। उन्होंने कहा था कि अमेरिका कभी भी अपने सिद्धांतों को नहीं छोड़ेगा। धार्मिक आजादी और मान्यता को लोकतंत्र की आधारशिला पर अमेरिका के caa को लेकर चिंतित था। इसे लागू करने के लिए तारीफ पर नजर रखते हुए गैट्रिक ने बयान दिया था कि जयशंकर ने कहा था कि एक और समस्या ढूंढते हैं और उसके पीछे की वजह उनके इतिहास को हटा देता है, फिर उस पर राजनीतिक तर्क दिया जाता है, इससे सिद्धांत बताया जाता है। हमारे पास भी सिद्धांत है, इसमें से एक और उन लोगों की तरफ हमारी जिम्मेदारी जिन्हें विभाजन के समय परेशानियां झेलनी पड़ी थी। इसी बीच मीडिया ने उनसे पूछा था कि caa नागरिकता देता है या उनसे छीनता है। इस पर विदेश मंत्रालय का बयान सामने आया था। उन्होंने कहा था कि नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 भारत का आंतरिक मामला है और इस पर अमेरिका का बयान गलत था। जिन लोगों को भारत की परंपराओं पर और विभाजनों के बाद इतिहास की समझ नहीं है, उन्हें लेक्चर देने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। caa की नागरिकता देने के बारे में, नागरिकता छीनने के बारे में नहीं है। caa अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के हिंदू, सिख, बुद्ध, जैन, पारसी और एशियाई समुदाय के उन लोगों को सुरक्षित पनाह देता है। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the nagari मीडिया के साथ।